Hello students, welcome to my YouTube channel. अभी तक हमने पीछे सीरीज़ में, पिछली सीरीज़ में एक्सरसाइज 1.1 के तीन क्वेश्चंस किए थे। उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम इनके अदर क्वेश्चंस को बारे में पढ़ेंगे। Let start. Question number fourth is write the following set in set builder form. इसको हमें set बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। रोस्टर फॉर्म होती है जिसको उसको न्यूमेरिकली रूप में डिफाइन करते हैं, and set builder form is कि उसको हम थ्योरेटिकली बेस्ड बताते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल इसमें फोर्थ में पहला एग्जाम्पल कितना दे रखा है, थ्री सिक्स नाइन एंड ट्वेल्व। अगर मैं बात करूँ थ्री की तो इसको लिखेंगे थ्री मल्टीप्लाई वन, थ्री वन ज़ा थ्री, एंड सिक्स को अगर मैं लिखूँ थ्री मल्टीप्लाई टू, नाइन को लिखूँ तो थ्री मल्टीप्लाई थ्री, एंड ट्वेल्व को लिखूँ क्या थ्री मल्टीप्लाई फोर। यानी कि ये मल्टीपल ऑफ थ्री है, मल्टीपल ऑफ थ्री है और वैल्यू कहाँ कहाँ जा रही है, one two three and four, one two three four. ये कैसे हैं, नेचुरल नंबर के हैं। तो इसी से बनाएंगे। ए ए वैल्यू बोल दो x such that x equal क्या थ्री एन लिख सकते हैं। एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, one two three, whereas and इसमें ये लिखेंगे n belongs to N natural number, whereas n की जो वैल्यू है वो कहाँ से कहाँ तक है, वन से बड़ी और वन के इक्वल, और कहाँ तक है फोर और फोर से छोटी। ये आ गया, इसकी कौन सी फॉर्म आ गई, ये आ गई रो सॉरी set बिल्डर फॉर्म। कौन सी आ गई आपकी, set बिल्डर फॉर्म। इस तरीके से लैंग्वेज लिखेंगे। अब देखिए, यानी कि इसका थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व इनके हमने क्या लिखे हैं, मल्टीपल के रूप में लिखा है। अब नेक्स्ट है two four eight sixteen and thirty two. अब देखो यहाँ पर बात करें अगले की, two four eight sixteen thirty two. देखिए टू इक्वल मैं अगर लिखूँ टू के पावर वन लिख सकते हैं, और फोर क्या है, टू की पावर किसके इक्वल होता है, टू के इक्वल होता है। एट क्या है, टू के पावर किसके इक्वल होता है, थ्री की, थ्री के इक्वल होता है। सिक्सटीन क्या है, यहाँ पर देखिए फोर इक्वल टू की पावर टू, एट इक्वल टू की पावर थ्री, सिक्सटीन इक्वल टू की power four and thirty two equal to की पावर फाइव। तो वही form a a equal x such that x equal to की power n, n belongs to वही natural number, whereas एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगी, 5 तक वेरी करेगी। ये आपकी आ गई कौन सी फॉर्म, set बिल्डर फॉर्म। किसकी, रोस्टर फॉर्म की set बिल्डर फॉर्म आई है। अब अगला एग्जाम्पल देखिए, अगला क्या कह रहा है, 5 25 125 एंड 6 2 5, 5 25 1 2 5 6 2 5। यहाँ पर भी सेम लिखेंगे, क्या आएगा, 5 के बार 1 बराबर 5, 25 को लिखेंगे 5 का स्क्वायर, 125 को लिखेंगे 5 के पावर 3 एंड 625 को लिखेंगे 5 की पावर 4। ठीक है, 5 की पावर 4। तो यानी कि ए इक्वल यहाँ भी होगा x such that x equal to की सॉरी 5 की power n, n belongs to natural number whereas n की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रही है, 1 2 4, 1 से लेके 4। ये हो गई set बिल्डर फॉर्म। अब देखिए फोर्थ, 2 4 6। अब यहाँ पर मैं क्या कर सकती हूँ, 2 इक्वल लिख सकते हैं 2 मल्टीप्लाई 1, 4 इक्वल लिख सकते हैं 2 मल्टीप्लाई 2 एंड 6 इक्वल लिख सकते हैं 2 मल्टीप्लाई 3, अप टू सो ऑन, जितने भी एलिमेंट्स आएंगे। तो इसके set बिल्डर फॉर्म में क्या लिखेंगे, x such that x equal to n, n belongs to natural number whereas n equal to n is natural number 1 2 कितना तक जाएगा, इन्फिनिटी तक जाएगा। फिफ्थ क्या है, 1 4 9 अप टू 10। यहाँ पर 1 का स्क्वायर करूँ तो मैं कितना आता है 1, 2 का स्क्वायर करूँ तो कितना आता है 4, अगर 9 के बारे में बात करें तो 3 का स्क्वायर है। इसी तरह अगर चलते जाएंगे 10 का स्क्वायर करें तो कितना आएगा 100। तो यहाँ पर ए इक्वल लिखेंगे एक्स सच दैट, यहाँ पर जो नंबर होगा एक्स इक्वल एन का square, n belongs to natural number whereas n की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जा रही है, 1 टू 10। एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जा रही है, 1 से लेके 10 के बीच में डिफाइन हो रही है। ये आपके कौन सी फॉर्म आ गई, set बिल्डर फॉर्म आ गई। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिमार्क कर जरूर कर लेना, क्योंकि set बिल्डर फॉर्म का एक क्वेश्चन आपके पेपर में एग्जाम में ज़रूर ज़रूर पूछा जाता है, तो इसको रिमार्क आप कर लें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, list all the elements of the following set, यानी कि इनको हमें लिस्ट लगानी है, यानी कि रोस्टर फॉर्म निकालना है वापस। रोस्टर फॉर्म में सबसे पहले रोस्टर फॉर्म क्या होती है, वो फॉर्म जिसमें हम सिर्फ न्यूमेरिकली उस वैल्यू को लिखते हैं वो रोस्टर फॉर्म कहलाती है। List all the elements of the following set. A equal कितना है, x is that x is an odd natural number. Odd natural number है तो ऑड नेचुरल नंबर कौन कौन से होते हैं जो टू से डिवाइड नहीं हो, वो ऑड नेचुरल नंबर के रूप में आते हैं। तो यानी कि अपने पास में आ गया one three five seven up to so on, ये आ गया इसका। सेकंड क्या है, बी इक्वल है x such that x is an integer minus one by two से लेके एक्स की वैल्यू किसके बीच में है, नाइन बाई टू के बीच में है। यानी माइनस वन बाई टू, अगर मैं नंबर लाइन पर बात करूँ तो माइनस वन बाई टू, ठीक है, माइनस वन बाई टू के बाद में आएगा ज़ीरो और इंटीजर है उसके बाद में आएगा वन, उसके बाद में आएगा टू, थ्री और फोर, और फोर के बाद आता है कितना, नाइन बाई टू के, नाइन बाई टू यानी कि फोर पॉइंट कितना होता है, फाइव होता है, ये नाइन बाई टू, यानी कि इसका जो set बनेगा ये बी बोल दो, इसमें बी इक्वल कितना आएगा zero one two and three and कितना आएगा फोर तक की वैल्यूज आएंगी। Third is C equal x such that x is an integer, x square is less than equal four. X की वैल्यू किससे छोटी है अपने पास में, एक्स स्क्वायर की वैल्यू फोर से छोटी है। फोर से जब अपने पास में छोटी वैल्यू जब वैल्यू आएंगी तो अपने पास में यहाँ पर क्या आएगा, फोर से छोटा, यानी कि फोर से छोटा माइनस टू का स्क्वायर करें तो कितना आएगा फोर, माइनस वन का स्क्वायर करें तो भी कितना आएगा वन, जो फोर से अगेन छोटा है, जीरो का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा जीरो, वन का स्क्वायर करेंगे वन एंड टू का स्क्वायर करेंगे फोर, थ्री का स्क्वायर नहीं ले सकते तो यानी कि सी इक्वल जो आएगा रोस्टर फॉर्म वो आएगी माइनस टू, और इंटीजर लेना है ना minus one zero one and two. Fourth point देखिए, D equal x such that x is a letter in the word loyal. Loyal के लिए हमें वर्ड में लिखना है तो क्या लिखेंगे, एक तो L O Y A, L दोबारा नहीं लिख सकते, ये आ गया डी का। फिफ्थ देखिए, इक्वल है x such that x is a month of a year not having thirty one days. ऐसे मंथ बताओ जिसमें थर्टी वन डेज नहीं हो। तो सबसे पहले तो एक तो है फरवरी, मार्च में तो है, फिर है अप्रैल, अप्रैल, अप्रैल के बाद में मई में 31 डेज है, फिर है जून, जून के बाद जुलाई में अगेन 31 डेज है, अगस्त में भी 31 डेज है, अगस्त के बाद है सितंबर, फिर नवंबर। इनमें आपके 31 डेज नहीं है, नॉट हैविंग 31 डेज। सिक्स्थ क्या कह रहा है, F equal X such that X is a consonant in English alphabet which precedes K, यानी कि कॉन्सोनेंट्स बताने हैं, कॉन्सोनेंट्स बताने हैं जो कि किससे छोटे हों, के से कम हो, के से कम हो। और आपको पता है वॉवेल्स क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये नहीं आने चाहिए। तो हम अगर सीरीज बनाएं तो एफ इक्वल बी कॉन्सोनेंट में आता है, कॉन्सोनेंट में आता है बी, बी के बाद में सी, सी के बाद डी, डी के बाद में ई नहीं आएगा, एफ आएगा, जी आएगा, एच आएगा, आई आएगा, आई आएगा क्या, नहीं आएगा, तो क्या आएगा जे एंड के ले सकते हैं, के नहीं लेंगे क्योंकि के से हमें छोटा ही बताना है, तो ये इतने यहाँ तक आएगा B C D F G H and J. ये इसकी कौन सी फॉर्म हो गई, रोस्टर फॉर्म हो गई। अब देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल के तो आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, match each of the set on left in roster form with the same set of right described in is set builder form. यानी कि हमें रोस्टर फॉर्म को सेट बिल्डर फॉर्म से मैच आउट करना है कि कौन सा किसका होगा। 1 2 3 6, 1 2 3 6, यानी कि ये देखो किससे रोस्टर फॉर्म में है, यहाँ पर बोला है X such that X is a prime number, uh, and a divisor of 6, 6 का डिवीजर होना चाहिए और प्राइम नंबर होना चाहिए, तो प्राइम नंबर और 6 का डिवीजर होना चाहिए, 1 2 3 6, लेकिन 6 प्राइम नंबर नहीं है, तो वन ये ए में तो जाएगा नहीं। सेकंड है X such that X is an odd natural number less than 10, odd natural number जो किससे छोटे हों, 10 से छोटे हों, तो ये 10 से नेचुरल नंबर तो है बट ऑड नहीं है। थर्ड क्या है सी में, X such that X is a natural number and divisor of 6, ये इससे ज़रूर जाएगा क्योंकि ये नेचुरल नंबर भी है और 6 के डिवीज़र भी है, तो फर्स्ट का अपने पास में किससे जाएगा, ये सी से जाएगा, फर्स्ट का सी। अब देखिए सेकंड 2 3, 2 और 3 दोनों ही प्राइम नंबर है और किसके डिवीज़र आ रहे हैं, 6 के, तो 2 का क्या हैगा अपने पास में ए, 2 का सेकंड का पॉइंट है ए। थर्ड देखिए थर्ड में मैथमेटिक्स है, तो mathematics x such that x is a letter of the word mathematics, ये तो सीधा सीधा सिंपल है, ये इसका आ गया, यानी थर्ड का क्या बचा अपने पास में, डी। एंड फोर्थ का 1 3 5 7 9, x such that x is an odd natural number less than 10, तो ये फर्स्ट, ये अपने पास में फोर्थ का किसके जाए, साथ जाएगा, नेचुरल नंबर है, तो फोर्थ का अपने पास में किसके साथ जाएगा, बी के साथ में जाएगा। बहुत छोटा इजी से क्वेश्चन है, इससे इजी क्वेश्चन कोई भी नहीं हो सकता। और आपको पीछे के भी मैंने क्वेश्चंस करा दिए हैं। इस तरीके से आज आपकी ये सारी की सारी एक्सरसाइज 1.1 कंप्लीट होती है विद एग्जाम्पल। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इनमें Subset और अदर चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। आप तब तक इसके प्रॉपर नोट्स बनाएं और तैयारी करते रहें। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक आप अपनी तैयारी को बेटर बनाएं और अपने प्रयास के लिए चलते रहें। Thank you so much.